हेलो दोस्तों, आज हम बनाएंगे कच्चे आलू से टेस्टी नाश्ता, वो भी बिना मैदा के। अगर आप इस वीडियो में नए हैं तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि इस तरीका का वीडियो आपको मिलते रहे। आप देख सकते हैं कितना खस्ता बना है। मैंने लिया है दो कच्चे आलू मीडियम साइज का, इसका छिलका निकाल लेते हैं। इस तरीका से छिलका को हटा लेना है। आप देख सकते हैं छिलका हट चुका है। एक प्याज लेते हैं और इसका छिलका भी हटा लेते हैं। इस तरीका से प्याज का छिलका को भी हटा लेना है। अब आलू और प्याज के छिलके को निकाल दिए हैं। आलू को इस तरीका से कटना है, ज़्यादा बड़ा भी नहीं, ज़्यादा छोटा भी नहीं, मीडियम साइज का कटना है। अब आलू को पानी में डालकर धो लेते हैं अच्छे से, ताकि कालापन ना हो जाए। अब इस तरह से प्याज को भी काटेंगे छोटे-छोटे टुकड़ों में। प्याज काट लिए हैं। अब मिक्सर जार में आलू को डालेंगे। सब आलू डाल लिए हैं। अब प्याज डालेंगे टुकड़े हुए, दो हरी मिर्ची डालेंगे, एक अदरक का टुकड़ा डालेंगे और थोड़ा सा धनिया पत्ता डालेंगे। इसका पेस्ट बना लेते हैं। इसका दरदरा नहीं पीसना है, पूरा पेस्ट बनाना है इसको। अच्छे से पेस्ट बन गया है, देखिए। अब दूसरा बर्तन में निकाल लेते हैं। इसको अच्छे से चला देते हैं। अब इसमें मसाला ऐड करेंगे। कुटी हुई आधा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर डालेंगे, हाफ चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, हाफ चम्मच चाट मसाला डालेंगे और चुटकी भर Hing डालेंगे, हाफ चम्मच गोलकी पाउडर डालेंगे, थोड़ा सा Kasuri Methi थोड़ा क्रश के डालेंगे इसमें।
गोटा जीरा हाफ चम्मच डालेंगे, हाफ चम्मच मंगरेला डालेंगे और इन सब चीज़ को अच्छे से मिला देंगे। देखिए अच्छे से मिल रहा है। अब इसमें दो चम्मच घी मिला देंगे। आप इसमें तेल भी डाल सकते हैं। इसे अच्छा से मिक्स कर लेते हैं। अब दो कप आटा ले लिए हैं। अब आलू में थोड़ा थोड़ा करके आटे को मिलाएंगे, मिलाते जाएंगे आटे को। इस तरह मिक्स करते जाना है। एक बार आटा को नहीं डालना है, थोड़ा थोड़ा करके ही डालना है। अब देखिए इस तरह बन गया है और थोड़ा गीला है, लेकिन घबराना नहीं। अब इसको कढ़ाई में तेल डालेंगे थोड़ा सा। अब आलू और आटे का डो को इसको धीमी आंच में पकाना है। तब तक पकाना है जब तक इसका अच्छे से पक ना जाए,
ठीक है।
पानी सोख जाएगा। तब इसको गैस को बंद करना है और दूसरे बर्तन में निकाल लेना है। थोड़ा ठंडा होने देना है और इस तरह इसको मिक्स करना है। देखिए अच्छे से मिक्स हो रहा है, अच्छे से मिक्स हो गया है। इसको थोड़ा देर के लिए ढककर रख देते हैं। अब इसको ढक्कन हटा के देख लेते हैं। हाथ में तेल लगा के इसको दो भाग में बांट लेते हैं और इस तरह गोल गोल बना लेते हैं। अब बन गया है। अब इसको बेलन के सहायता से इसको बेल लेते हैं और इसका ज़्यादा मोटा भी नहीं बेलना है और ज़्यादा पतला भी नहीं। देखिए अच्छे से बेल लिए हैं। देखिए, एक कटोरी लेना है। कटोरी को किनारे तेल लगा के इस तरह बेले हुए आटे को इस तरह काटना है ताकि गोल बन जाए। देखिए, काट के निकाल दिए हैं और इस तरह सब आटे को इस तरह बना लेते हैं। बन के तैयार हो गया है। देखिए, सब आटे बना के रेडी कर दिए हैं। चलिए अब इसको फ्राई करते हैं। कढ़ाई में तेल डाल लिए हैं, गरम हो गया है, इसमें डालेंगे। अब इसको धीमी आंच में पकाना है, तब तक पकाना है जब तक
छोटा वाला।
गोल्डन कलर ना हो जाए। देखिए अच्छे से फूल रहा है। अब इसको पलट देते हैं। दूसरी साइड भी अच्छे से पक जाएगा। This colour change हो गया है। अब इसको निकाल लेते हैं दूसरे बर्तन में और इस तरह सब पूड़ी को बना लेते हैं। अब सब पूड़ी बन के रेडी हो गया है। देखिए अब कितना खस्ता बना है। अगर वीडियो को अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को Subscribe कर दीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।